हलो गाईज आप देख रहे हैं गॉसफ टॉन और मैं हूँ आपके साथ कृतिका बिग बॉस सीजन 17 के घर में अब खलवली मच गई है यहां तक कि पहले ही दिन इतने जाते छगड़े हो गए हैं कि भाई घर का महौल पूरी तरीके से गर्मा चुका है यसी वीज गाईज मैं आपको एक बड़ी इंफर्मेशन देने वाली हूँ और वो इंफर्मेशन है कि अब घर के अंदर पहला नॉमिनेशन टास्क हो गया है और इस नॉमिनेशन टास्क में आप बिचारी मनारा फस कई है जी हां मनारा के उड़ गए है होश क्योंकि मनारा ने सपने में भी नहीं सोचा था कि मनारा के साथ उनके अपने ही करेंगे विश्वास खा दरसल मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मनारा फूट फूट करोती नजराई है एक प्रोमो सामने आया है इस मना इस प्रोमो में न मनारा की आखे नम है वो भावुक नजरा रही है और उनकी आखों से आपको मैं बता देती हूँ कि बिग बॉस के सत्रवे हाउज में जीहां बिग बॉस सीजन 17 के पहले नॉमिनेशन टास्क में मनारा नॉमिनेट हो चुकी है और मनारा को नॉमिनेट करने वाले विकी जैन भी है जीहां विकी के साथ मनारा एक अच्छा बॉन्ट शेयर करती ह मनारा को लगता था कि जो विकी है उनके साथ बहुत हद बोल कर बाते करते हैं बहुत ही सामने से आकर अच्छा जेस्टर देते हैं तो वो शायद उन्हें नॉमिनेट नहीं करेंगे पर ऐसा नहीं हुआ मनारा को विकी की तरफ से नॉमिनेट किया गया इतना ही नहीं विकी के अलावा नील भर्ट, एश्वरिया शर्म और ईशा मालवया ने भी मनारा को ही नॉमिनेशन में डाल दिया है लेकिन मनारा सबसे ज़्यादा आहत है विकी के नॉमिनेशन करने से क्योंकि मनारा को ऐसा फील होता था कि जो विकी जैन है वो बहुत ज़्यादा एक कॉडियल बिहेवियर उनके साथ दिखा रहे हैं ऐसे में मनारा ने कमेंट किया है कि जो विकी जैन है उनके इस तरह के बरताब से वो बहुत ज़्यादा हट हुई है आहत हुई है क्योंकि उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि विकी उन्हें ऐसे नॉमिनेट कर देंगे यहां तक कि मरनारा ने कह लिया है कि लोगों के यहाँ पर डबल स्टांडर्ड्स है आपकी क्या राय है मुझे जरूर बताईए कॉमेंट में इस वीडियो में इतना ही देखते रहिए गॉसप टॉण